Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से शिक्षक बहाली से संबंधित है। अभी हमने ट्विटर खोल रखा है, ट्विटर हैंडल देख रहे हैं उप मुख्यमंत्री जी का। नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, ये श्री तेजस्वी यादव जी का है। और नीचे यहाँ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ एक अपडेट दिया गया है, लगभग 24 मिनट पहले अपडेट दिया गया है। यहाँ नीचे पिक्चर वगैरह आप देख सकते हैं। वैसे हम पिक्चर भी आपको एक बार दिखा देते हैं। किसी ने पूछा था कमेंट सेक्शन में ना, इसमें आपके शिक्षा मंत्री जी नहीं है, तो मैं कहूँगा कि कोई भी फ़ोटो ना ध्यान से देखना चाहिए। किसी का अलग कमेंट आ रहा है, किसी ने लिख दिया है कि ये पहले का फ़ोटो है, ऐसे ही डाल दिया गया है, कल जो बैठक हुआ था उसका फ़ोटो है, कोई कुछ लिख रहा था, कोई कुछ लिख रहा था। वो कोई भी चीज़ें ना अगर आपको दिख रहा है, पहले तो मैं बता दूँ कि Hindi Club के जो पुराने व्यूअर्स हैं उन्हें कोई दिक्कत नहीं, जो नए व्यूअर्स आ रहे हैं ना उन्हें मैं पहले ही वार्न कर देना चाहता हूँ, या तो आप यहाँ आइए नहीं, अगर आप यहाँ आ जाते हैं तो शांत रहिए, नहीं तो देखा ना आपने थोड़ी देर पहले रमेश सर के आवाज़ में वीडियो आया था कि वही चालू हो जाएगा फिर से, जो अदर जगह आप देखते हैं फ़ोटो ऊपर में थंबनेल कुछ और लगा रहेगा, अंदर कुछ नहीं रहेगा, चाहे अंदर कुछ रहेगा अगले दिन पता चलेगा कि वैसा कुछ न्यूज़ ही नहीं है। अगर इस तरीके का चाहते हैं तो कीजिए। एक चीज़ मुझे अच्छा लगा ये कि किसी ने ये फ़ोटो पे जो कमेंट किया गया था, फ़ोटो में मैंने डाला भी था, आपने देखा भी होगा, तो फ़ोटो में नहीं डाला था कि वहीं पे उनका अच्छा खासा पूरा बयानबाजी कर दिया। तो ये पुराने व्यूअर्स मेरे ख्याल से थे और मुझे अच्छा लगा कि आपने वहाँ रिप्लाई दिया। चलिए पहले हम अपडेट जान लेते हैं, फिर वो कमेंट सेक्शन वगैरह का बात करेंगे। यहाँ पे जो लिखा गया बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा गया, जो आपने वो भी लेटर पढ़ा होगा, प्रेस विज्ञप्ति जो आज आया था, पीआरडी पे आया था, तो उसे पढ़ा भी होगा, शिक्षक बहाली के बारे में लिखा गया है, जाहिर सी बात है। अगर आप लोग मतलब कमेंट वगैरह गलत सलत नहीं आते तो मैं उसे कंपेयर करके देखा था, किससे कंपेयर हो सकता था उस लेटर का, तो पुराने वाला जो लेटर था ना, इससे पहले भी समीक्षा बैठक हुआ था, उससे कंपेयर करके आप देखेंगे दोनों में क्या अंतर है। अगर पुरानी बात है फिर यही नई बात है, दोनों एक ही है, फिर कुछ नहीं हो रहा है तो दूसरा वजह बनता है, दूसरा चीज़ें स्टार्ट हो जाती है। लेकिन आप लोग तो छोड़ते नहीं है, कुछ भी कमेंट में लिख देते हैं, तो मैं भी क्या करता हूँ, या तो ब्लॉक कर दूंगा, नहीं तो डिलीट कर दूंगा। चलिए उस पर बात करेंगे, लेकिन आज फ़िलहाल अपडेट जान लेते हैं को जो हमारे उप मुख्यमंत्री जी हैं उन्होंने क्लियर लिखा है, आज मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में हुई शिक्षा विभाग की समीक्षा बैठक में, यानी जैसा कि आप जानते हैं समीक्षा बैठक होने वाला था, तो समीक्षा बैठक हुआ। इसमें गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने, अब गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने की जब बात आती है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा कैसे मिलेगा? बिना शिक्षक का गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का बात होगा? बिल्कुल नहीं हो सकता है, क्योंकि किसी भी स्कूल का प्राण जो होते हैं ना वो शिक्षक ही होते हैं। तो आपने हर जगह माध्यमिक कर दिया, उच्च माध्यमिक किया, इधर अपग्रेड कर दिया, लेकिन शिक्षक नहीं मिल पा रहे हैं।
किसी भी विषय का शिक्षक रिक्त पद आपने रख दिया तो प्राथमिक का भी वही हाल है, माध्यमिक का भी वही हाल है, उच्च माध्यमिक का भी वही हाल है। तो इसे जब तक भरा नहीं जाएगा तो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का बातें करना ये बेकार है। तो ज़ाहिर सी बात है, इन्होंने लिखा है, लेकिन आगे इन्होंने कुछ और भी लिखा है। क्या लिखा? गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने एवं तय सीमा में, इन्होंने शब्द बहुत अच्छा चूज़ किया, तय सीमा, समय सीमा के अंदर, तय समय सीमा, यानी एक शेड्यूल होगा, शेड्यूल में एक सीमा, टाइम टेबल फिक्स होगा के अंदर चरणबद्ध तरीके से, यानी एक ही बार में नहीं हो जाएगा, ये एक एक चरण, जैसे आपने छठा चरण, सातवां चरण देखा होगा, इसी तरीके से सातवें चरण में भी बहुत सारे चक्र वगैरह आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये अंदर चरणबद्ध तरीके से अविलंब, यानी बिना देरी किए हुए अविलंब शिक्षकों के दो लाख रिक्त पदों पर बहाली करने का निर्देश दिया। शिक्षकों के दो लाख रिक्त पदों पे क्लियर हो गया। रिक्ति जो है वो आपका लगभग दो लाख आने वाला है। दो लाख में समझिए मेरे ख्याल से एक लाख आपका निश्चित रूप से प्राइमरी होना चाहिए। एक लाख से मेरे ख्याल से अब कम नहीं होगा। इन्होंने जिस तरीके से लिखा है, अब माननीय उप मुख्यमंत्री जी हैं, जाहिर सी बात है थोड़ा सा इधर उधर होगा, ज़्यादा बातें इधर उधर नहीं होंगी। तो यहाँ पे दो लाख पदों में अगर देखा जाए तो एक लाख आपका प्राइमरी हो जाएगा और एक लाख आपका माध्यमिक और उच्च माध्यमिक हो जाएगा। तो ये आपके पद देखने को मिल सकते हैं। एक लाख से कुछ ज़्यादा भी हो सकता है मेरे ख्याल से, प्राइमरी हो सकता है अगर ये करना चाहेंगे तो, लेकिन लगभग दो लाख लेके चलिए, एक एक लाख दोनों जगह बांट दीजिए। पदों पर बहाली का निर्देश दिया ताकि छात्र छात्राओं के पठन पाठन में कोई दिक्कत ना हो। बहुत ही अच्छा न्यूज़ है, बहुत ही अच्छा अपडेट है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब ये अपडेट आपने देख लिया, सुन लिया और इससे पहले का भी अपडेट सुन लिया। और यहाँ पे आप कमेंट अगर आप पढ़ेंगे, जब मैं इस वीडियो को डालूंगा तो कमेंट में कुछ लिखेंगे, लिखेंगे पहला कि ये तो बहुत दिनों से न्यूज़ सुनता हुए आ रहा हूँ। कोई लिखेगा कि अरे ये तो न्यूज़ हमने बहुत पहले देखा था लेकिन बहाली नहीं हो रहा है, डेट नहीं है इसमें। तो देखिए ये चीज़ है कि आप लिखते क्या हैं। अगर आप रिक्वेस्ट पूर्वक, जैसे यहाँ पे अगर सर ने ट्वीट किया है तो यहाँ पे आपके लिए पॉजिटिव न्यूज़ है। अब यहाँ पे निगेटिव नकारात्मक बात करेंगे तो आपके लिए हितकारी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? अगर आप यहाँ गलत ही लिख देंगे, मान लीजिए सर ने यहाँ ट्वीट करके लिखा है, यहाँ पे आप गलत कमेंट लिखने रहे हैं, बहुत दिन से सुन रहे हैं, आ, आप मतलब बीजेपी इधर उधर की बातें लिखना शुरू कर दिए नेता वगैरह के बारे में, तो उससे क्या फ़ायदा आपको मिलने जा रहा है? अगर ये नाराज़ हो जाएंगे, मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ, ये हो चाहे मुख्यमंत्री जी हो, अगर नाराज़ हो जाएंगे और कहेंगे कि अभी नहीं करूँगा तो क्या कर लेंगे आप?
सड़क पे उतर रहे हैं, सारे चीज़ कर रहे हैं। तो पहले तो ये निगेटिव सेंस वाला कमेंट ना, अब अपडेट जो मैंने देना था दे दिया, मैं आगे की बात बता रहा हूँ, ये सुनना चाहिए आप सभी को। निगेटिव सेंस वाला कमेंट ना करना छोड़ दीजिए। अगर कोई लिखता है निगेटिव ना, तो उसी को वहीं पे जो भी अदर व्यूअर्स हैं, जो आप शिक्षक बनने वाले हैं ना, शिक्षक बनने का एक मैनर भी होता है कि किस तरीके से बातों को लिखना चाहिए। एक एग्जाम्पल देता हूँ, आज प्रभात खबर में छप गया था बीटेट वाला मामला। अब वहाँ पे एक दो ग्रुप में मैं भी हूँ, तो उस ग्रुप में लिखना स्टार्ट कर दिया था कि ये बकलोल है, तो ये है वो है। अरे इससे तो आपका ज्ञान प्रदर्शित हो रहा है कि आप किस तरह के शिक्षक बनने वाले हैं। उसे नहीं समझ में आया, इसका मतलब शिक्षक, कोई बच्चा अगर आपके पास पढ़ने के लिए आता है, कैसे सीटेट पास हो गए ये हमें सम-, समझ में नहीं आता है, कैसे बीटेट या सीटेट पास हो गए। अगर किसी को अगर समझ में नहीं आता, इसका मतलब बकलोल हो गए, आओ दो डंडा लगा देते हैं सीख जाओगे, इस तरीके से आप पास हो गए। इस तरह के क्वेश्चन आते हैं कि इस तरीके से टिक करके आप पास हो गए। अगर नहीं उन्हें समझ में, मान लीजिए कि कोई पत्रकार ही हैं, अगर आप उनको फ़ोन करके, दो तरीके हैं बात रखने के, एक तो तरीका ये है जो आप लोग करते हैं, किसी भी पत्रकार हो चाहे कोई भी आपका न्यूज़ दिखाता है, चाहे गलत दिखा दे चाहे नहीं दिखाए, तो इस तरीके से आप लोग लिखते हैं कि मान लीजिए कैसे बता सकते हैं आप लोग की भाषा में अगर कहूँ, कुछ अभ्यर्थी, सभी अभ्यर्थी का कुछ अभ्यर्थी तो हैं जिनके पास ज्ञान है, विनम्रता झलकता है उनके अंदर, अगर वास्तविक रूप से ज्ञान है तो। तो कुछ जो हैं बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन कुछ के पास तो ऐसे होता है कि वो ऐसे करेंगे फ़ोन करके, आपने क्यों छाप दिया इसको, क्यों कर दिया ये, क्यों ये हो गया, क्यों नहीं कर रहे हैं। एक बात बताइए, इसी चीज़ को ऐसे भी और भी बहुत सारे शब्द हैं जो मैं मतलब डायरेक्ट यहाँ पे नहीं कर सकता हूँ, उस तरह के भी शब्द कहे जाते हैं। लेकिन अगर इसी बात को ऐसे कहा जाए कि सर आपने जो ये न्यूज़ छापा था वो सर आंदोलन हम लोग का था, शायद सर या तो हम लोग का लेटर आपके पास नहीं पहुँच सका, लेटर नहीं पहुँच सका ये भी कहना ज़रूरी है, आपने दिया भी हो या नहीं भी दिया, प्रेस विज्ञप्ति आपका जाना चाहिए। मैं बता रहा हूँ छठे चरण में जब राजेंद्र सर थे, जो भी बातें होती थी पर डे बाइक से जाके सबको देते थे, आते थे वो लोग को चाय वगैरह, मतलब सबसे पहले मीडिया जो कर्मी होते थे उनको यहाँ पे जो मर्जी वो करना स्टार्ट कर देते, जिस तरीके से बोलना, जिस तरीके से डांटना, जिस तरीके से जो करना वो करना स्टार्ट कर। अरे बात आपका उठा रहे हैं, छठे चरण को आपको एक बार अच्छे तरीके से बात आपका उठा रहे हैं और अच्छे तरीके से अगर उठा रहे हैं वो, तो जाहिर सी बात है कि आपके लिए आके वो सारी चीज़ कर रहे हैं। उससे उनको क्या फ़ायदा मिल रहा उस, उस पर मत जाइए, आपको क्या चाहिए उस पर जाइए। कोई भी आपकी बात क्यों उठाएगा, कोई भी आपकी बातों को क्यों रखना चाहेगा अपने, अपने प्लेटफॉर्म पे। अगर आप लाख वहाँ कार्य करते रहें, अगर सारे मीडिया एक हो जाए, मतलब मैं ऐसा कह नहीं रहा हूँ, एक हो जाए और आप कुछ भी करते रहें, उसको दूसरे तरीके से दिखा दिया जाए तो क्या, जब एस्टेट का दिखा दिया, बीटेट और सीटेट वाले कर रहे हैं, एस्टेट का दिखा दिया जाए, हुआ भी है।
या बीटेट एग्ज़ाम के लिए दिखा जाए, किसी और चीज़ के लिए दिखा जाए, क्या कर लीजिएगा? चल गया, चलने के लिए चल गया, न्यूज़ जाना चाहिए कि उनके पास पहुँच गया, क्या कर लीजिएगा? कुछ कर सकते हैं। तो इसके लिए बातों को रखना बहुत ज़रूरी है। और ये छोटा मोटा ये नहीं है, छोटी मोटी बातें नहीं है, ये बड़ी बातें हैं कि आप शिक्षक बनने वाले, सबसे ऊँचा ओहदा होता है एक शिक्षक, भले ही उसकी सैलरी कम है चाहे जो भी है, लेकिन शिक्षक शिक्षक वो हैं जो कल का भविष्य निर्माण होगा, उसमें उनका योगदान होता है, निर्माणकर्ता होते हैं, कल के भविष्य के निर्माणकर्ता होते हैं। उन बच्चों को पढ़ा रहे हैं, कल वो सीएम बनेगा, पीएम बनेगा, आपका कलेक्टर बनेंगे। जितने आप ओहदे देख रहे हैं जिनसे रोजगार लेने की चेष्टा कर रहे हैं, वो सारे ओहदे यही बच्चे जिस जिनको पढ़ाइएगा वो बनेंगे। तो आप अपना ज्ञान ही ऐसे दिखा रहे हैं, यहाँ लिखते हैं कमेंट में, वहाँ लिखते हैं, अरे ऐसे लिखे नहीं। एक किसी लड़की का फ़ोटो बना हुआ था, उन्होंने अजीब भाषा का प्रयोग करके, तो हम तो एक, मैं अभी आपको न्यूज़ बता रहा हूँ कि एस्टेट पे अभी बार बार मैसेज आ रहे हैं, हमने बनाए वीडियो, एडिट का आया चाहे जो भी आया, बहुत मुश्किल से आपके लिए एक या दो वीडियो आता है, बहुत मुश्किल से। मॉर्निंग में अगर टाइम टेबल देखा जाए तो बहुत मुश्किल से कोई भी चीज़ें आपको दिया जाता है, किया जाता है। कुछ चीज़ों को आपको समझना चाहिए कि क्या हमको चाहिए, इसके लिए किस तरीके के कार्य होने चाहिए। अभी आपके लिए कोई कार्य नहीं कर रहा। मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ, नाम मैं उनका नहीं लूँगा, लेकिन एक दिन मैंने प्लेटफॉर्म पे आपको दिखाया था, Hindi Club के प्लेटफॉर्म पे उनको दिखाया, स्टार्टिंग में दिखाया, आप लोगों ने बहुत विरोध किया, वो कार्य करना छोड़ दी। हकीकत बता, कार्य मैंने कहा कि नहीं, देखिए कोई भी चीज़ आपको बोलता है, जॉब तो आपको भी चाहिए, कार्य करना तो आपको पड़ेगा। आप ओहदे पर रहें या नहीं रहें, कार्य करना है चाहे नहीं करना है, लेकिन कार्य करना तो पड़ेगा आपको। तो आपको एक नियमावली से संबंधित अपडेट कैसे मिला था, आपको याद है? कोई किसी भी कार्य को करने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। इतना दिन से आप सारा चीज़ किए, सब कुछ किए, लेकिन एक डेट दिया गया, उससे संबंधित आपको अपडेट मिला उसी डेट को, किसी और डेट को क्यों नहीं मिलेगी? आप तो डेली जाते हैं, डेली बात करते हैं, डेली बनाते हैं, डेली सब कुछ करते हैं, क्यों नहीं मिला? तो एक चीज़ किसी का भी आप विरोध, कोई कार्य नहीं कर रहा है तो आप उस पर जाइए कि आप आइए काम करने के लिए, रिक्वेस्ट भी करना होता है कि आप आइए काम करने के लिए। आप तो इतने टुकड़ों में बटे हैं ना, कोई टीम लेके इधर भाग रहा, कोई टीम लेके इधर भाग रहा, कोई टीम लेके इधर भाग रहा, सब अपने अपने टीम में बटे हुए हैं। हमको ये करना है आज, उनको ये करना, उनको ये करना। क्या आप एक जगह इकट्ठा होकर संगठित नहीं हो सकते? अरे आप इकट्ठा होकर एक जगह संगठित रहेंगे ना, आपने देखा होगा लकड़ी को, एक लकड़ी दे दीजिएगा टूट जाता है, लेकिन पूरा एक गट्ठर रहता है ना कि नहीं टूटता है। अगर आप सभी लोग एकजुट होके एक साथ एक मंच पे आके कार्य करें ना, तो ये बहाली कौन सा चीज़ है, कुछ भी कर सकते हैं आप।
हाँ, उसके लिए आपको चर्चा करना होगा। हर चीज़ का एक उपाय नहीं होता है कि हाँ जाके आपसे लड़ के ले लें, ये कोई उपाय नहीं है कि आपसे हम लड़ के ले लेंगे, नहीं दीजिएगा इतना आपके पास, मेरे पास कोई सामान है और आप मेरे पास आएँ और पूरा लड़ लें, नहीं दे दीजिए। जैसे मेरे पास मान लीजिए Hindi Club एक यूट्यूब चैनल है और यहाँ पे आप आके कह दें कि नहीं चलाइएगा मेरा न्यूज़, पूरा बौखला जाइए एकदम, ये फोड़ देंगे, ये कर देंगे, हम नहीं चलाएंगे, क्या कर लीजिएगा? कुछ नहीं कर सकते। अगर ये मतलब उप मुख्यमंत्री जी आपके कमेंट्स में उल्टे सीधे कमेंट्स वगैरह में लिखना आप शुरू कर देते हैं, ये ठान ले के नहीं करना बहाली, क्या कर लीजिएगा? आप रिक्वेस्ट से हाथ जोड़ के रो के ले सकते हैं कोई भी चीज़। मैं जॉब की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी अन्य सेक्टर के। अब यहाँ पे कुछ और बुद्धिमान लोग, मतलब प्रचंड प्रख्याता लोग आएंगे, कहेंगे कि सर ये मेरा मौलिक अधिकार है कि मुझे अगर शिक्षक की कमी है कि मुझे रोज़गार मिले। ये मैं जानता हूँ पहले से, फिर भी मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपको समय से मिले वो रोज़गार। ऐसा ना हो कि आपका एज ख़त्म हो जाए और बहाली तो आएगी, आज नहीं तो कल आएगी, लेकिन वो एज नहीं रहेगा आपके पास। एक एक मंथ आपको जानते हैं बीस हज़ार पच्चीस हज़ार आपका सैलरी जा रहा है। कभी सोचा है आपने इसके बारे में? कितने तन मार धाड़ ऐसे करके कोई चीज़ ले लीजिएगा किसी से। मैं किसी चीज़ का कभी भी विरोध नहीं करता हूँ, ना ही कभी ज़्यादा बोलने की कोशिश का। आपने देखा होगा लगातार इस समय कहाँ वीडियो आते हैं, मेरे आवाज़ में एक दो वीडियो है या न्यूज़पेपर कटिंग ही देता हूँ, अपडेट भी ज़्यादा नहीं बोलता हूँ। अगर काम हो रहा तो हो रहा है। हाँ, एक अपडेट आया कि ये हो रहा, वही मैं बोलता हूँ। और थंबनेल भी आपने देखा होगा, कभी थंबनेल इधर उधर नहीं जाता है मेरा। इनका फ़ोटो लगा दिया मैंने, इनका फ़ोटो लगा दिया, फिर बोल दिया, ऐसा कभी नहीं होगा। चलिए, कहना तो बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मैं आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप शिक्षक बनने वाले हैं, अपने कमेंट्स पे ध्यान दीजिए। जहाँ भी लिखते हैं, जहाँ भी, वहाँ नेता से जुड़े हुए कमेंट्स आपके नहीं होने चाहिए। कोशिश मेरी यही है कि संडे को कुछ चीज़ें हों जो पॉजिटिव रहे, वो भी आप लोगों के कमेंट पॉजिटिव रहेंगे तो ही कार्य होगा, नहीं तो नहीं होगा। ये भी मैं लिखित रूप से कह रहा हूँ। वैसे उन किसी और से बात हुआ है, वो पर्सनली उनसे मिलेंगे, किन से मिलेंगे, क्या मिलेंगे, क्या कुछ होगा वो तो वक्त बताएगा, लेकिन पर्सनली मिलेंगे और कुछ ना कुछ आपको अपडेट देने की उनके थ्रू कोशिश किया जा रहा है। लेकिन मैं भी कोशिश अगर मतलब रहा तो मैं भी जाऊंगा और मैं भी मिलने की कोशिश करूंगा। और मेरे ख्याल से ये संभव हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ये मेरे समय सीमा के अंतर्गत आएगा। तो वैसे भी आजकल मुझे भी अब मन नहीं लगता आप लोगों के साथ कुछ कहना, कुछ बोलना, कुछ बातचीत करना, क्योंकि जो पुराने थे अच्छे थे, अब जो नए आए हैं कुछ सुनते नहीं हैं, कुछ भी लिख देते हैं, कहीं भी लिख देते हैं।
मेरे पास लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं कहाँ जाऊँगा छोड़ के। ज़्यादा से ज़्यादा ये बंद होगा तो फिर सीटेट का ये चैनल है, सीटेट बीटेट पढ़ाना मेरा काम है। और रही बात, बहुत सारे अभ्यर्थियों के रिक्वेस्ट पे बहाली प्रक्रिया के लिए वीडियो बनाना स्टार्ट हुआ। बहुत पहले आप देखेंगे केवल सीटेट बीटेट केवल चलता था। इसके सामने बहुत सारे चैनल आए और आगे बढ़ गए, लेकिन हमने कहा कि बहुत सारे अभ्यर्थी पास हो गए हैं तो उनका कल्याण हो जाए, शिक्षक बन जाएंगे तो उसके बाद फिर से तो वही कार्य करना ही है। तो एक नहीं दो तीन चैनल है हम लोगों के पास, समय अभाव के कारण तीनों चैनल दो दो तीन दिन मोनेटाइज लेंगे, कहाँ वर्क होता है, नहीं समय मिलता है क्योंकि और भी चीज़ें होता है। लेकिन हम आपसे यही कहेंगे कि आप अपनी बातों को रखें, लेकिन एक शिक्षक की भावना को देखते हुए, यानी आप अगर एक शिक्षक हैं तो शिक्षक किस तरीके से प्रस्तुत करते हैं अपनी बातों को, उन बातों को समझते हुए उन बातों को रखें। एक चीज़ और एग्जांपल देता हूँ, जैसे मैं अनुभव की भी कमी है, अनुभव की क्या कमी है, जैसे मैं कहूँ कि आ, कोई नया आ, मतलब नया आया है मीडिया फील्ड में और वहीं रजनीश सर है, कोई नया आएगा मीडिया वाला और वो उसको क्वेश्चन पूछने का जो तरीका होगा तो वो कुछ किसी अन्य तरीके से पूछेगा जो प्रभाव नहीं डालेगा, लेकिन क्वेश्चन उसका वही होगा। लेकिन वही अगर रजनीश सर उस बातों को रखेंगे या पूछेंगे तो वो अपने तरीके से पूछेंगे, उन्हें पता है कि किस तरीके से कोई बात निकालना है। अब यहाँ पे वही क्वेश्चन वो लड़का कर दिया, रजनीश सर उसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से रखते हैं, तो जाहिर सी बात है कि इनका अच्छा जवाब मिलता, उनका क्या होगा, डायरेक्ट मिल गया कि हाँ करेंगे ये करेंगे, बात खत्म हो जाता है। किसी भी बात को रखने के लिए ना दो तीन बातें कहा जाता है, फिर उसमें सामने वाला फंसता है, फिर फंसेगा तो उसमें से बात वो निकल के आता है, फिर आगे चल के उस बात का इस्तेमाल किया जाता है। आपने ये कहा था तो इस समय ये क्यों नहीं हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इस अनुभव को देखिए, समझिए, कोशिश कीजिए कि जो अनुभवी हैं उनको आगे रखें, उनका हेल्प लें, उनका मदद लें। बहुत सारे कार्य हुए हैं इससे पहले, नहीं तो एक बार छठा चरण का जरूर बहाली प्रक्रिया जरूर देख लें और कोशिश करें कि हर बातों में, आपकी बातों में रिक्वेस्ट झलकता हो कि हमें रोज़गार चाहिए। वो ज़रूरत आपको है, मुझे नहीं है, किसी और को नहीं है, सिर्फ आपको है। आपको मतलब उस अभ्यर्थी को, वो आप हो सकते हैं अगर आपको रोज़गार की ज़रूरत है, वो कोई और हो सकता है जिसे रोज़गार की ज़रूरत है। तो उन्हें जब आपको ज़रूरत है उस चीज़ को, तो आपकी अपॉर्चुनिटी बनती है कि आप उतना नीचे आएँ ताकि दिया जा सके। कोई भी सामान अगर हो ऊपर नहीं दिया जाता, नीचे दिया जाता है, उतना नीचे आए कि आपको दिया जा सके। वैसे रही बात को, मे भी हो सकता है संडे मंडे तक आपको कुछ और न्यूज़ मिले, मंगलवार को भी आपको न्यूज़ मिलने की संभावना रहेगी। तो ये जो सप्ताह है, जो कमिंग सप्ताह, वो निश्चित रूप से बहुत ही कुछ पॉजिटिव होने वाला है। अब रही बात बहाली की, तो उसका भी अपडेट दिया जाएगा, लेकिन सचिवालय वगैरह तो बंद रहेगा, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें हैं जो आगे क्लियर हो गई, ज़्यादा मैं डिस्क्लोज नहीं करना चाहता हूँ। फिलहाल आपको मिलेगा अपडेट तो दिया जाएगा। फिलहाल जो बहाली प्रक्रिया दो लाख रिक्त पदों पे होगा और ज़्यादा माइंडली मत लीजिएगा, बस एक ही चीज़ पूरा निचोड़ समझ लीजिएगा कि हाँ कुछ बुरा भी नहीं लिखना है, कुछ दिनों तक आपको बुरा नहीं लिखना है और कुछ चीज़ें नहीं करना है। मतलब जो किसी को कुछ लिख देते हैं, किसी को गाली कर देते हैं, किसी को, अब ये जो गाली वाला सिस्टम जो अगर कोई लिखता है तो उसको वहीं पे आपको जवाब देना कि आप सुधर जाइए, अपनी बातों को रखें लेकिन अच्छे से रखें। फ़िलहाल इस वीडियो में बस इतना ही कहेंगे, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। कोशिश यही रहेगी कि आपका बहाली प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू हो, नियमावली जो बन रही है अगर सामने आना हो तो जल्द से जल्द आपका सामने आए ताकि स्पष्ट हो गए सारी चीज़ें। Okay, bye bye.
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।